हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करेंगे mucking operation क्या होता है, साथ में हम लोग बात करेंगे मक क्या होता है और किस टाइप से mucking operation को हम लोग परफॉर्म कर सकते हैं। तो इस वीडियो में आपको इन सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। दोस्तों mucking operation मैं आपको बहुत डिटेल में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले एक वर्ड है जो कि आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पर, जो है मक। इसका मतलब क्या है दोस्तों? मक को सिंपल सा मैं बोल सकता हूं, जो ब्लास्टेड रॉक्स होते हैं, ब्लास्टेड रॉक्स जो हो गए मेरे, rocks are known as, known as क्या, मक। समझ पाए? ब्लास्टेड रॉक्स जो हो जाते हैं उसी को मक बोलते हैं। जैसे कि अगर मैं यहां पर बताऊं कि मेरे को टनल बनानी थी, ठीक है, इस टनल बनाना है मेरे को, ये माउंटेन मेरा हो गया और ये मेरे को टनल बनानी है। तो दोस्तों टनल बनाने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा, मेरे को यहाँ पर ड्रिलिंग करनी पड़ेगी, है ना, ड्रिलिंग करनी पड़ेगी। उसके बाद मेरे को मान लो यहाँ पर मैं ब्लास्टिंग किया, तो ब्लास्टिंग करूंगा, ब्लास्टिंग की वजह से क्या होगा, मुझे स्मॉल स्टोन्स मिलेंगे, स्मॉल स्टोन्स मिलेंगे, या फिर मैं बोलूँ स्मॉल रॉक्स देखने को मिलेगी, या इसी को हम लोग क्या बोल देते हैं दोस्तों, ब्लास्टेड रॉक्स, ब्लास्टेड रॉक्स, क्योंकि ये हमको ब्लास्टिंग के बाद में देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो यहां से जो ये ब्लास्टेड रॉक्स है दोस्तों, इसी को क्या कहा गया है, मक कहा गया है, ठीक है। तो यहां पर आप डेफिनेशन देख सकते हैं कि blasted rocks are known as muck. पहली बात मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई होगी। और मक कैसे बनता है दोस्तों, जब बड़े से माउंटेन के अंदर हम लोग ब्लास्टिंग कराते हैं, माउंटेन के अंदर ब्लास्टिंग कराते हैं, ब्लास्टिंग क्यों कराते हैं, to create, to create tunnel, to create tunnel. अब जो ब्लास्टेड, ब्लास्टिंग के बाद जो हमको यहाँ से ब्लास्टेड रॉक्स मिलते हैं उसी को क्या कहा गया है, उसी को मक कहा गया है। पहली बात मेरे ख्याल से आपको क्लियर हो गई होगी। दूसरी बात दोस्तों, इसी के अंदर अगर हम करें तो ये डेफिनेशन आप देख सकते हैं, तो blasted rocks are known as what, muck. Second जो चीज है दोस्तों वो है mucking, कि आखिर में mucking क्या होता है। तो दोस्तों सिंपल सी भाषा में मैं बोलूं कि जो मक था, इस मक को रिमूव करना कहां से, टनल से ही mucking कहलाता है, ठीक है। ये अब मैं डेफिनेशन बताऊं, the process of, process of removal of, removal of muck from tunnel, from tunnel is known as mucking. Clear हुई बात कि mucking क्या हो जाएगा। तो दोस्तों वह प्रोसेस, क्या बोला, वह प्रोसेस जिससे कि हम लोग मक को रिमूव करते हैं, कहां से, टनल के अंदर से, उसी प्रोसेस को क्या कहते हैं, mucking कहते हैं। दोस्तों mucking अलग-अलग टाइप से हम लोग करा सकते हैं, कौन-कौन से टाइप्स होते हैं उनकी बात हम लोग करेंगे, लेकिन फिलहाल आप यहाँ पर डेफिनेशन देख लीजिए mucking की, कि mucking क्या होता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि the process of removing muck is known as mucking. Muck को रिमूव करने की प्रोसेस को ही mucking कहा जाता है। मक क्या हो गया दोस्तों, मैं आपको बताया कि ब्लास्टेड, ब्लास्टेड स्टोन्स बोल दो या फिर ब्लास्टेड रॉक्स बोल दो, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, मक कहते हैं। क्लियर हुआ?
नेक्स्ट बात करें फ्रेंड्स इसी के अंदर, तो mucking प्रोसेस जो है इसको अंदर मक को हम बकेट्स के अंदर लोड कर देते हैं, फिर उसको लिफ्ट करते हैं एंड then remove कर सकते हैं। जैसे कि आपके सामने एक फिगर है, इस फिगर के अंदर देखेंगे दोस्तों तो ये था मेरा क्या मक। इस मक को हमने इस ट्रॉली के अंदर लोड कर दिया, इस ट्रॉली के अंदर इसको लोड किया और ये ट्रैक्टर क्या करेगा, इस ट्रॉली को ले जाकर किसी दूसरी जगह पर जाकर डंप कर देगा या उलाल कर देगा, गिरा देगा इस मटेरियल को, ठीक है। तो ये जो पूरी प्रोसेस है, यहाँ से इस मक को इसके अंदर डालना और डाल के किसी एक सुटेबल प्लेस पर ले जाकर पटक देना, वही क्या कहलाता है हमारा mucking कहलाता है। तो मेरे ख्याल से फ्रेंड्स ये चीज आपको क्लियर हो गई होगी कि mucking क्या होता है, ठीक है। तो आगे अगर बात करें इसी के अंदर दोस्तों हम लोग मेथड्स ऑफ mucking operation कि कौन-कौन से मेथड्स होते हैं जिनसे कि हम लोग mucking करा सकते हैं। तो दोस्तों पहला होता है मैनुअली। अब मैनुअली से आप क्या समझते हैं? मैनुअली से कुछ नहीं, मानो कि मेरे को ये यहाँ पर कुछ मेरा ब्लास्टेड रॉक्स पड़े थे, है ना, ब्लास्टेड रॉक्स यहाँ पर था। अब मैं क्या करूंगा, यहाँ पर मैं खड़ा हो जाऊंगा। खड़े होने के बाद यहाँ पर एक बकेट ले लेते हैं हम लोग, इस टाइप की बकेट रहती है एक, है ना। इस बकेट के थ्रू मैं क्या करता हूँ, इसको एक रस्सी के थ्रू बांध के और यहाँ से खींचता हूँ सीधे, ठीक है। तो क्या बोलेंगे, if muck is removed by man power is known as manually. अगर कोई इंसान जैसे कि ये यहाँ पर खड़ा है और ये मक को रिमूव कर रहा है इस जगह से, तो ये प्रोसेस जो हो गई दोस्तों इसको बोल देंगे मैनुअली। क्लियर हुआ? तो आपसे कोई भी बोलता है तो मैनुअली क्या होता है, मैनुअली के अंदर कुछ नहीं होता है। If, if मैं यहां पर लिख के बता देता हूं, mucking is done by man power, by man power, ठीक है, then the process, the process of mucking is known as manually operated, ठीक है। तो यहां से सीधी सिंपल सी बात गोल-, बोली गई है, मैनुअली mucking क्या हो जाएगा, मतलब कि अगर mucking प्रोसेस को मैन पावर की मदद से कराया गया है तो उस प्रोसेस को नाम दे देंगे या उस मेथड को बोल देते हैं हम मैनुअली mucking, ठीक है। फर्दर अगर बात करें फ्रेंड्स इसी के अंदर और कौन सा मेथड्स हो सकता है, तो पावर शोवेल्स जो होते हैं इनकी मदद से भी हम लोग mucking करा सकते हैं, ठीक है। फर्दर बात करें फ्रेंड्स तो mucking मशीन्स आती है मार्केट में, बहुत सारी mucking मशीन्स आप देख सकते हैं जो कि क्या करती है, आई जो ब्लास्टेड रॉक्स होते हैं ब्लास्टेड रॉक्स को खुद भर लेती है, भरने के बाद जहां पर भी इसको फेंकना होता है वहां पर जाकर, अ, फेंक देती है, ठीक है। तो मशीन, mucking मशीन्स हो गई। या फिर हम बात करें फ्रेंड्स जो ट्रैक्टर लोडर्स होते हैं, जैसे कि आप इस फिगर के अंदर देख सकते हैं, ये क्या करते हैं, ट्रैक्टर लोडर्स के अंदर क्या होता है, एक लोडर होता है, ये ट्रॉली होती है, ठीक है, ट्रॉली के अंदर एक मशीन होती है, अलग से बोल सकते हैं, जेसीबी हो सकता है या फिर और कोई टाइप की मशीन हो सकती है। जेसीबी मान लो जेसीबी है, तो ये क्या करेगा, यहाँ से जो ब्लास्टेड रॉक्स थे इस ब्लास्टेड रॉक्स को उठाएगा और इस ट्रॉली के अंदर डाल देगा। ये ट्रॉली पे क्या करेगा, एक ड्राइवर रहता है, वो ड्राइवर क्या करेगा, इसको ले जाकर जहां भी फेंकना है वहां पर इस मक को फेंक देगा। तो ये क्या हो जाएगा, ट्रैक्टर लोडर की मदद से मकिंग करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स मेरे ख्याल से यहाँ तक की बातें आपको क्लियर हो गई होगी कि कौन-कौन से मेथड्स होते हैं जिनसे कि mucking operation परफॉर्म हो सकता है। तो फ्रेंड्स वीडियो क्लियर कंक्लूड करता हूं कि आज की वीडियो में आपको क्या क्या बताया हूं। आज की वीडियो में दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बताया मक क्या होता है। तो मक एक ब्लास्टेड रॉक्स होता है, ठीक है, ब्लास्टेड रॉक्स को ही मक कहते हैं हम लोग। फिर बताया mucking operation क्या होता है दोस्तों। सिंपल सी भाषा में mucking operation को बताया गया है कि एक वह मेथड जिससे कि हम लोग क्या, वह मेथड जिससे कि हम लोग जो ब्लास्टेड रॉक्स होते हैं या जो मक होता है उसको रिमूव करते हैं, उसी को मकिंग कहते हैं। साथ में फिर मैं बताया दोस्तों कि मकिंग मैनुअली हो सकता है with the help of man power, या फिर आप पावर शवल्स की मदद से भी मकिंग करा सकते हैं, या फिर जो मकिंग मशीन्स आती है मार्केट में उनके थ्रू मकिंग हो सकती है, या फिर आप बात करें ट्रैक्टर लोडर्स होते हैं जिनकी वजह से भी हम लोग मकिंग करा सकते हैं। तो फ्रेंड्स मेरे ख्याल से यहाँ तक की चीजें आपको क्लियर हो गई होगी। सो अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, और नेक्स्ट वीडियो जरूर देखें, डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट की लिंक मिल जाएगी। Thank you for watching this video.